बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन यानी बीपीएससी आयोग के माध्यम से बिहार में हो रही एक लाख सत्तर हज़ार चार सौ इकसठ पदों के सापेक्ष शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में ऑनलाइन आवेदन एक बहुत बड़ी चुनौती बन गई है अभ्यर्थियों के लिए, क्योंकि इनके द्वारा कुछ इस प्रकार से आवेदन मांगे जा रहे हैं जिसमें वेब कैम की आवश्यकता पड़ी है, मोबाइल से अभ्यर्थी कर नहीं पा रहे हैं। इनका जो एग्जामिनेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन है उसमें जो डेट को सेलेक्ट करना है वो सही से मोबाइल से हो नहीं पा रहा है, इसलिए अभ्यर्थियों की मजबूरी बन गई है कि वो साइबर कैफ़े जा करके अपने आवेदन को कंप्लीट करें। अब इन सब में साइबर कैफ़े वो बार बार जा रहे हैं, आवेदन कंप्लीट नहीं हो पा रहा है क्योंकि साइट सही से रिस्पॉन्स नहीं कर पा रही है। इसके अलावा कितने अभ्यर्थियों के पास लैपटॉप होगा गांव देहात में, निश्चित तौर पर अभ्यर्थियों को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और जो स्पेशली गांव देहात में रहते हैं उनको, उनके लिए तो और दिक्कत है कि बार बार वो जाएंगे मार्केट में और जा करके पता करेंगे कि वेबसाइट रन कर रही है या नहीं कर रही है, या फिर वेबसाइट सही से चल रही है नहीं। अभ्यर्थी दिन दिन भर साइबर कैफ़े में बैठे हैं कि कब उनका नंबर आएगा, कब आवेदन कंप्लीट होगा। लेकिन बीपीएससी आयोग इतना बड़ा आयोग होने के बावजूद भी जिस प्रकार से इनका रवैया रहा है आवेदन और ऑनलाइन फॉर्म को लेकर के, निश्चित तौर पर निराशाजनक है और आयोग को कड़े कदम उठाए जाने चाहिए इसके संबंध में। जैसा कि सुबह ही मैंने आप सभी को एक डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से सूचित किया था कि बीपीएससी की वेबसाइट जो है वो पूरी तरीके से काम नहीं कर पा रही है, इनका आवेदन हो ही नहीं पा रहा है। आवेदन तो छोड़िए, जो रजिस्ट्रेशन वाला प्रोसेस है वो तक ओपन नहीं हो पा रहा है। अभी मैं इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर हूँ, जब आप अप्लाई ऑनलाइन वाले पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ तक तो ओपन हो रहा है, लेकिन इसके बाद जब लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से प्रोसेस आगे बढ़ ही नहीं रहा है। यहाँ पर देखिए, this site can not be reached bar bar option आ रहा है। अब आप खुद सोचिए, इतना बड़ा आयोग चार से पाँच दिन आवेदन की अंतिम तिथि में केवल बचा हुआ है और उस दौरान जब लाखों की संख्या में अभ्यर्थी वेट कर रहे हैं कि कब इस शिक्षक भर्ती में आवेदन करेंगे, क्योंकि आप आवेदन की संख्या देखेंगे तो बहुत कम है सीटों के सापेक्ष। यानी निश्चित तौर पर जो बिहार के अभ्यर्थी हैं, चूंकि अपडेटेड जो डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं उसकी वजह से बहुत सारे अभ्यर्थी अभी अपने डॉक्यूमेंट को बना रहे होंगे और अब उनका जब आवेदन करने के लिए वो एक तरीके से तैयार हैं तो वेबसाइट ही रन नहीं कर रही है। इसी प्रकार से पूरे देश भर के अभ्यर्थी परेशान हैं, लेकिन वेबसाइट रन नहीं करने की वजह से उनको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। सवाल यहाँ पर बीपीएससी के क्रेडिबिलिटी का भी है, क्योंकि दोपहर में एक डेडिकेटेड वीडियो के माध्यम से मैंने आप सभी को सूचित किया था कि बीपीएससी के ऑफिस में कुछ अभ्यर्थी उपस्थित थे तो उनको ये सूचना दी गई कि शाम तक वेबसाइट ठीक हो जाएगी और उसी के आधार पर मैंने आप सभी को सूचना भी उपलब्ध करा दी थी। इसके अलावा जो मैंने सुबह के डेडिकेटेड वीडियो में आप सभी को सूचित किया था कि आप इनके ऑफिशियल हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके अपनी समस्या को अवगत करा सकते हैं। बहुत सारे अभ्यर्थियों ने आ, कमेंट के माध्यम से बताया कि उनका कॉल लग ही नहीं रहा था या फिर कोई रिसीव नहीं कर रहा है या फिर सभी फ़ोन बंद आ रहे हैं, क्योंकि बल्क में फ़ोन जा रहे होंगे, जिसकी वजह से हो सकता है कि हेल्पलाइन नंबर को उन्होंने बंद करके रख दिया हो, क्योंकि एक ही प्रॉब्लम को लेकर के बार बार क्वेरी जा रही हो। यानी बीपीएससी भी कहीं ना कहीं इन सभी चीज़ों को लेकर के सजग था और दिन भर ये दावे किए जा रहे थे कि जो इनका IT department है वह वेबसाइट को सही करने के लिए लगातार जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है वो काम कर रहे हैं।
लेकिन कई अभ्यर्थियों के हेल्पलाइन नंबर पर फ़ोन उठे भी हैं और उनके द्वारा ये बताया गया कि शाम के पाँच बजे के बाद आप वेबसाइट चेक कर लीजिएगा, वेबसाइट ठीक हो जाएगा। अब उन सभी सूचनाओं के आधार पर मैंने आप सभी को इन्फॉर्मेशन अवेलेबल करा दिया। अब बीपीएससी की गलतियों की वजह से खुद मेरी क्रेडिबिलिटी पर सवाल उत्पन्न होने लगते हैं कि क्या मैंने सही भी सूचना दी थी या फिर गलत बताया था। निश्चित तौर पर आयोग को पाँच दिन का समय शेष रह गया है, ये सभी चीज़ों पर गंभीरता से मंथन करना चाहिए, क्योंकि आयोग ने आज ये स्पष्टीकरण दे दिया है एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से कि हम परीक्षा तिथि में कोई भी परिवर्तन नहीं करेंगे। आज सात तारीख है और चौबीस तारीख से आपकी परीक्षाएँ शुरू हो रही हैं, यानी मोटा मोटी आप मान करके चलिए डेढ़ महीने का समय बचा हुआ है। अब इन डेढ़ महीनों में अभ्यर्थी परीक्षा के लिए फॉर्म भरे या फिर परीक्षा की तैयारी करे, क्योंकि फॉर्म को लेकर के एक तो इतनी बार इन्होंने संशोधन कर दिया है जिसको लेकर के अभ्यर्थी परेशान है। फॉर्म में कभी ट्विटर के माध्यम से ये सूचना दी जाती है कि इस फील्ड में ये भरा जाएगा, कभी ये बदलाव किया जाएगा, कभी वेबसाइट ही नहीं रन कर रही है। अभ्यर्थी दिन दिन भर जा करके बेचारे साइबर कैफे में बैठे हुए हैं, क्योंकि गाँव देहात में सबके पास लैपटॉप कंप्यूटर थोड़ी है। मोबाइल से सही से वेबकैम काम नहीं करने की वजह से अभ्यर्थी का फोटो अपलोड नहीं हो पा रहा है। इसके अलावा डॉक्यूमेंट्स को लेकर भी बहुत सारी समस्याएँ हैं जिसको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्लेरिफाई नहीं किया गया था, जिसकी वजह से अभ्यर्थियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तो ये भर्ती प्रक्रिया खुद में ही एक बहुत बड़ी चुनौती बन गई है अभ्यर्थियों के लिए कि किस प्रकार से आवेदन कंप्लीट किया जाए। आयोग को कड़े से कदर, कड़े कदम उठाने चाहिए और एटलीस्ट आपको जब पता है कि आपने डोमिसाइल पॉलिसी को ख़त्म कर दिया तो पूरे देश भर के अभ्यर्थी इसमें आवेदन करेंगे। ये अंडर अंडरस्टैंडिंग वाली बात है कि पूरे देश भर के जब अभ्यर्थी लाखों की संख्या में आवेदन करेंगे तो साइट पर कंजेशन होगा, तो एटलीस्ट इनको दो लिंक प्रोवाइड करना चाहिए था। आप देखते होंगे कि सीटेट सीबीएसई बोर्ड के द्वारा जो आयोजित कराई जाती है उसमें दो से तीन लिंक दिया जाता है, क्योंकि उनको पता है कि पूरे देश भर के अभ्यर्थी इस पर लॉगिन करेंगे और साइट क्रैश होगी ही होगी। तो ये सभी चीज़ें पहले से एक तरीके से प्लानिंग का हिस्सा होना चाहिए था बीपीएससी आयोग के द्वारा, लेकिन उन्होंने कुछ गलतियां की हैं जिसकी वजह से ये पूरी प्रक्रिया में अभ्यर्थियों को बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और अपनी दिक्कतों से अभी तक भी आयोग नहीं सीखा है और इसी वजह से आज उनके द्वारा दावा किए जाने के बावजूद भी अभी तक वेबसाइट रन नहीं कर रही है और इसकी वजह से अभ्यर्थी परीक्षा की तैयारी तो छोड़िए, वो आवेदन करने में ही बहुत सारी दिक्कतें फेस कर रहे हैं। इन सभी मुद्दों पर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।